Chhattisgarh बीजेपी के नए प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय गुरुवार या शुक्रवार को रायपुर पहुँच सकते हैं। तीसरी बार बीजेपी के कमान संभाल रहे साय के सामने सबसे बड़ी चुनौती यह है कि मरवाही विधानसभा का उपचुनाव होना है, जिसके रिक्त होने की सूचना चुनाव आयोग को भेज दी गई है। राज्य बनने के बाद से ही मरवाही में जोगी परिवार का कब्जा रहा है और इस बार परिस्थितियाँ थोड़ी सी अलग हैं। अगर बीजेपी ने यहाँ पर जीत दर्ज की तो कार्यकर्ताओं के लिए अच्छा संकेत होगा, क्योंकि इससे पहले जो उपचुनाव हुए हैं उसमें बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा है। इसके साथ ही साय को बचे हुए मंडल और जिलों में नियुक्तियों का काम भी करना है। कार्यकर्ताओं को एकजुट करने का जिम्मा भी विष्णुदेव साय के कंधों पर है। चलिए सीधे हम रुख कर रहे हैं रायपुर का। मोहन हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। मोहन, नई ज़िम्मेदारी के साथ नई चुनौतियाँ भी इस वक्त विष्णुदेव साय के सामने हैं और सबसे बड़ी चुनौती इस वक्त मरवाही में होने वाले उपचुनाव, क्योंकि इससे पहले जो उपचुनाव हुए हैं दो सीटों पर, वहाँ पर बीजेपी को बड़ा नुकसान हुआ है, जिसके बाद कार्यकर्ताओं में जान फूंकने की कोशिश होगी।
आ, बिल्कुल देखिए नए अध्यक्ष के सामने नई चुनौतियाँ हमेशा जो है वो खड़ी रहती है और ख़ास तौर पर ऐसे समय में जबकि पार्टी को मजबूती के साथ साथ विपक्ष की भूमिका निभानी है। तो विष्णुदेव साय के सामने जो चुनौतियाँ हैं उन उसमें सबसे बड़ी चुनौती यही है कि वो पहले संगठन को जो है वो मजबूत करे। जिला अध्यक्षों की नियुक्तियाँ बाकी है, मंडल अध्यक्षों में कुछ नियुक्तियाँ बाकी हैं तो वो नियुक्तियाँ करें और सामने मरवाही का चुनाव है। हालाँकि बीजेपी वहाँ पर कुछ खास जो है पिछले कई चुनाव से कर नहीं पाई है। दो, दो, दो हज़ार एक में ही वहाँ पर बीजेपी का विधायक था जिसे खाली कराकर ही अजीत जोगी वहाँ से विधायक बने थे और उसके बाद से लगातार ये सीट जो है वो कांग्रेस और जनता कांग्रेस के खाते में रही है। ऐसे में ये जो है वो एक बड़ी चुनौती है और वहाँ पर कैंडिडेट जो है वो खोजना, वहाँ पर नए सिरे से कार्यकर्ताओं को चार्ज करना एक बड़ी चुनौती के रूप में इसे देखा जा रहा है। लेकिन सबसे प्रमुख काम जो जो विष्णुदेव साय के सामने है वो पा, पार्टी की अंदरूनी जो गुटबाजी है उसे ख़त्म करना है, अंतरकला को ख़त्म करना है और उसके बाद विपक्ष की भूमिका के रूप में जो बीजेपी आ नहीं पाई है, पंद्रह साल जो सत्ता में रहने के बाद अभी भी जो उसका व्यवहार सत्ता सा है उसे बदलने की ज़रूरत है और बड़े नेताओं को लेकर ज़मीन में उतरने के लिए जो प्रोग्राम बनाने चाहिए वो सारी चीज़ें करना विष्णु देव साय के सामने एक बड़ी चुनौती होगी। तो इन सब चुनौतियों के साथ विष्णुदेव साय पदभार ग्रहण करेंगे और उनका सामना पहला चुनाव मरवाही के रूप में होगा। हालांकि इस इस चुनाव को लेकर अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगा, क्योंकि जनता कांग्रेस के भविष्य को लेकर भी कई तरीके की अटकलें लगाई जा रही है। अब क्योंकि अजीत जोगी नहीं है तो ऐसे में उनकी पार्टी क्या करेगी, जो और बड़े दल हैं यानी कांग्रेस और भाजपा, वो क्या अपनी अपनी ओर उन्हें खींचने की कोशिश करेंगे। तो इन सब बातों पर यह निर्भर करेगा कि मरवाही चुनाव किस ढंग से होगा। तो एक बड़ी चुनौती के रूप में दोनों ही दल इसे देख रहे हैं। जी।
चलिए, बहुत शुक्रिया मोहन इस तमाम जानकारी के लिए। तो नए प्रदेश अध्यक्ष के सामने नई चुनौतियाँ हैं। रायपुर का दौरा वो एक से दो दिन में कर सकते हैं, यह संभावना।